जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरा अपना YouTube channel Kishan global studies पर। तो साथियों, आज से स्टार्ट होगा मध्यकालीन भारत, ठीक है। इसका जितना भी चैप्टर है और जितना भी टॉपिक है और एक एक क्वेश्चन आपको डेली वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। आप चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है। तो आज से स्टार्ट रहेगा मध्यकालीन भारत और पहला चैप्टर जो है साथियों वह है पूर्व मध्यकाल छः सौ ईसा पूर्व से बारह सौ छः ईसा पूर्व तक के बीच में उत्तर भारत राजपूत काल में क्या क्या हुआ उसको देखेंगे, ठीक है साथियों। तो जितना भी इसमें टॉपिक रहेगा एक भी टॉपिक नहीं छोड़ेंगे, एक ही क्लास में ख़त्म एक टॉपिक, ठीक है। डेली नया टॉपिक मिलेगा, आपको टेंशन नहीं लेना है, डेली आपको वीडियो देखना है और कुछ कॉपी में भी नोट करना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं इसका पहला चैप्टर की ओर और देखते हैं पहला चैप्टर का क्या क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं आगे पहला चैप्टर में। देखिए सवाल आ गया है साथियों, पहला चैप्टर का बहुत अच्छा सवाल है। सवाल है, पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में 750 ईस्वी से 1200 ईसा पूर्व तक का समय मुख्यतः माना जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पूछा गया है कि 750 से 1200 ईसा पूर्व तक के जो मुख्य का समय माना जाता है वो कौन सा समय माना जाता है साथियों? तो उत्तर भारत के संदर्भ में वो समय राजपूत काल को माना जाता है, ये मेरा करेक्ट हो जाएगा। आगे है 712 ईस्वी में सिंध पर अरबों के आक्रमण के समय वहाँ पर शासक कौन थे? 712 में ईस्वी में जब आक्रमण अरबों के आक्रमण समय था साथियों, तो वहाँ पे जो शासक था वो दाहिर था, करेक्ट हो जाएगा। आगे है, सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है। उसे सॉरी उसने किस वर्ग को इस कार्य से पूर्णतः मुख्य पूर्णतः मुक्त कर रखा? तो ब्राह्मणों से मुक्त रखा साथियों, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, किस ग्रंथ के उल्लेख के आधार पर यह माना जाता है कि मलेच्छों के अत्याचारों से अस्त्र होकर महर्षि वशिष्ठ ने अत्याचारों के विनाश हेतु आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया एवं यज्ञ के अग्निकुंड से चार राजपूत किलों परमार, चौलक्यू, सेलकी, प्रतिहार एवं चौहान का जन्म हुआ। तो उसे किसने किया था? तो पृथ्वीराज रासो ने किया था। ये क्या किया था पृथ्वीराज रासो ने? वहाँ पे क्या किया था? यज्ञ करवाया था, ठीक है। आगे है साथियों, इस टॉपिक में जितना भी सवाल रहेगा एक भी सवाल नहीं छोड़ेंगे और एक ही क्लास में खत्म, ठीक है। तो आप वीडियो स्किप ना कीजिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा। आगे है, दिल्ली का दिल्ली नगर की स्थापना किसने की? तो तोमरों ने की, करेक्ट हो जाएगा। आगे है, उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया? तो राणा कुंभा, करेक्ट हो जाएगा। आगे है, भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? तो अरब था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो किसने लिखा था? तो चंदबरदाई ने लिखा था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, वर्ष 1100 ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखा कौन था? तो त्रिभुवनेश्वर लिंगराज, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे सवाल है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आबू पर्वत पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? खजुराहो स्थित मंदिर का जो निर्माण करवाया था वो किसने करवाया था? तो चंदेल राजपूत ने करवाया था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ जो है साथी वो है चित्तौड़गढ़ में स्थित, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, लिंगराज मंदिर नींव डाली थी तो किसने डाली थी? याति केसरी ने डाली थी, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में मोहम्मद गजनी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? तो भीमदेव, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विधि का एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी थी? तो ज्ञानेश्वर ने लिखी थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्लैक पगोडा, ब्लैक पगोडा है क्या है? तो कोणार्क के में है। ब्लैक पगोडा कहाँ है? तो कोणार्क में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के इतिहास का प्रणेता किसे कहा जाता है? तो कर्नल टाड को कहा जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरिकेली नाटक का रचयिता कौन है? तो चौहान शासक विग्रहराज वसलीदेव। नेक्स्ट है, किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ी मस्जिद की दीवार पर अंकित है? तो हरिकेली में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रानी पाननी का नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उसके पति का नाम है तो क्या है? राणा रतन सिंह, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या था? तो धर्मपाल था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस मंदिर परिसर परिसर किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? तो कदरिया महादेव मंदिर, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त हुआ था? तो लक्ष्मण सेन को प्राप्त हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते हैं? तो लक्ष्मण सेन को, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया? तो धर्मपाल ने करवाया, करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? तो नागर शैली से निर्मित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, भारत में प्रथम आक्रमणकारी कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम प्रथम आक्रमणी था, आक्रमणकारी था साथियों। नेक्स्ट है, जगन्नाथ मंदिर जो स्थित है वो उड़ीसा में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्य देव के मंदिर के निर्माता कौन थे? तो नरसिंह फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। पहला आगे सवाल है साथियों, अजय पाल शासक थे अजमेर के, अजय पाल शासक थे अजमेर के, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन कविराज के नाम से विख्यात था? कविराज के नाम से विख्यात कौन था? तो भोज परमार विख्यात था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, समरांग समरांगन सूत्राधार का विषय क्या है? तो स्थापित शास्त्र करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उसकी मृत्यु से धारा नगरी विद्या और विद्वान तीनों ही निराश्रित हो गए। अगधारा निराधारा निरावला सरस्वती पंडिता खंडित सर्व भोजराजे देवते। यह उक्ति जो शासक से संबंधित है वो किस शासक से है साथियों? तो भोज परमार से संबंधित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह प्रथम भारतीय शासक कौन जिसके तुर्क अंकांता मोहम्मद गौरी का सम्मान हुआ और जिसने मोहम्मद गौरी को परास्त किया था? तो भीम द्वितीय करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस शासक ने कलिंगजर के अजैत दुर्ग का निर्माण करवाया था? तो धंगदेव ने कराया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट सवाल है साथियों कि वह कौन सा संवत है जो कलचुरियों द्वारा प्रयुक्त किए जाने के कारण कलचुरी संवत भी कहा जाता है? तो त्रिकुट संवत करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसके राज्यकाल में लक्ष्मीधर के कल्पद्रम या कत्य तलक्षधार ने कल्पद्रुम या कृत्यकल्प तरुण नामक विधि ग्रंथ की रचना की थी? तो गोविंद चंद्र ने की थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंदावर का युद्ध उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी, सॉरी साथियों ग्यारह, चंदावर का जो युद्ध हुआ था साथियों वो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी किसके मध्य हुआ था? तो जयचंद एवं मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निषेध चरित्र खंडन खंड खाग के रचयिता श्रीहर्ष किस शासक के राजकवि थे? तो जयचंद करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस शहर लिंगराज मंदिर स्थित है? किस शहर में लिंगराज मंदिर स्थित है साथियों? तो भुवनेश्वर में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस पर स्वामित्व के लिए पाल प्रतिहार राष्ट्रकूट के बीच त्रिपधिक्ष त्रिपधिक्ष संघर्ष हुए हैं साथियों? तो कन्नौज में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, त्रिपधिक्ष संघर्ष की जो पहल किसने की? तो वत्स राय ने, वत्स राज ने की, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय त्रिपक्षीय संघर्ष का आरक्षी किस संधि में है, सॉरी किस सदी में है? तो आठवीं सदी में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किस राजवंश ने किया था? तो प्रतिहार ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किस राजवंश ने किया था? तो प्रतिहार ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर उत्तर भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करने वाली और दक्षिण से उत्तर पर आक्रमण करने वाली दक्षिण की प्रथम शक्ति थे, तो कौन थे? तो राष्ट्रकूट, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गोपाल था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो मुग्धगिरी मुंगेर थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो दत्ती दुर्ग द्वंतवर्मन था साथियों, द्वितीय, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कहाँ थी? तो मालखंड मन्य खेत, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस प्रतिहार शासक ने आदि राह की उपाधि धारण की? तो मिहिर भोज, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अलगुजर एवं इस वंश के शासकों को बेरा कहकर पुकारा था? तो अलमसूदी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कपूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया था? महेंद्र पाल ने दिया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रतिहार स्वयं को वंशज मानते थे जो राम के प्रतिहार अर्थात द्वारपाल थे, तो लक्ष्मण, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, 750 ईस्वी में बंगाल के पाल वंश की स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्हें सामंती सरदारों ने चुना, ठीक है। नेक्स्ट है, किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडुल ने उत्तरपथ सॉरी उत्तरापथ स्वामीन कहा? तो धर्मपाल को कहा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस शास सॉरी साथियों किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडुल ने उत्तरापथ स्वामी तो कहा? तो धर्मपाल को, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नौवीं सदी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने किस राज्य को सॉरी किस किस साम्राज्य को रुमाहा कहकर संबोधित किया था? तो पाल को, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दायभाग के रचयिता थे, तो जीमूतवाहन, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रामचरित की रचना किसने की थी? तो संध्याकर नंदी ने की थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाल वंश के पतन बाद बंगाल की राजधानी नेतृत्व प्रदान किया, तो सेन वंश ने किया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो सामंत सेन, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कुलीन प्रथा कुलीनतावाद आरंभ किया? तो बल्ला सेन, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने स्मृति ग्रंथ दान सागर एवं ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना की? तो बल्लाल सेन ने, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कश्मीर पर लगभग 50 वर्ष तक शासन करने वाली, लगभग 50 वर्षों तक शासन करने वाली रानी दिग्घा मूल रूप से किस वंश की राजकुमारी थी? तो लोहार वंश की, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कार्य व्यस्थों का एक जाति के रूप में प्रथा उल्लेख कहाँ मिलता है? तो अस, अस, सॉरी साथियों, ओसनम, ओसनम स्मृति में मिलता है। कहाँ मिलता है? ओसनम स्मृति में, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदुओं में यह दृढ़ विश्वास है कि अन्य कोई देश उनके जैसे श्रेष्ठ नहीं है, जो राजा उसके राजा के सम, समान नहीं है, उनके शास्त्रों के समान कोई शास्त्र नहीं है। यह उक्ति किसकी है साथियों? तो अलबरूनी की है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गुज्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक था तो नागभट्ट था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण मिलता है तो दिलवाड़ा में मिलता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ओदंतपुरी विश्वविद्यालय बिहार शरीफ नालंदा जिला का मुख्यालय बिहार संस्थापक का था तो कौन था? गोपाल था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कलहन कृत राजतरंगिणी में कुल कितने तरंग है? तो आठ तरंग है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अल गुर्जर एवं इस वंश के शासकों को बेरा कहकर पुकारा? तो आलम सुधी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कलहन कृत राजतरंगिणी में कुल कितने तरंग थे साथियों? तो आठ। नेक्स्ट है, किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अल गुर्जर एवं इस वंश के शासकों को बेरा कहकर पुकारा था? तो अलम सुदी को पुकारा था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया था? तो महेंद्रपाल ने दिया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रतिहार स्वयं को वंशज मानते थे जो राम के प्रतिहार अर्थात राजपाल प्रतिहार द्वारपाल थे तो लक्ष्मण थे, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, 750 ईस्वी में बंगाल के पाल वंश के स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्होंने क्या किया था? सामंती सरदारों ने चुना था उसको, ठीक है। अंतिम सवाल है साथियों राजपूत काल का कि किस शास किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडुलो ने उत्तरापथ स्वामित्व कहा था? तो धर्मपाल को कहा था, करेक्ट हो जाएगा। तो साथियों कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद।